हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप गौड़ और आप देख रहे हैं PRADEEPS Biology। आप सभी को पता है neet 2024 की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि राजस्थान की ऑल इंडिया कट ऑफ क्या हो सकती है एमबीबीएस कॉलेज के लिए कैटेगरी वाइज। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ओबीसी कैटेगरी से हैं, एससी कैटेगरी से हैं, एसटी कैटेगरी से हैं, तो कट ऑफ क्या हो सकती है, किस मार्क्स पर, किस रैंक पर आपको एमबीबीएस कॉलेज मिल सकता है। अच्छा, हमें यह भी जानना पड़ेगा कि 2023 में कट ऑफ क्या थी और इस बार कहां तक कट ऑफ जा सकती है, वो लास्ट मार्क क्या हो सकते हैं जिस पर आपको एमबीबीएस मिल सकता है, वो सेफ स्कोर क्या हो सकता है। चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। और हाँ, इसी तरह की ऑफिशियल वीडियो के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। ध्यान से देखिए बच्चों, अगर हम 2023 की बात करें हम कि कट ऑफ क्या थी, तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियरली हमें देखने को मिलती है कि जो जनरल कैटेगरी है उसका लास्ट एडमिशन जो हुआ था, याद रखिएगा लास्ट एडमिशन की मैं बात करूं जनरल कैटेगरी में, तो 629 इस पर्टिकुलर मार्क्स पर हुआ था 2023 में। और कट ऑफ जो थी रैंक वाइज वो कितनी थी, 14,244 इस लास्ट रैंक पर एडमिशन हुआ था। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 626 और 15,252, ठीक है, इस रैंक पर एडमिशन हुआ था। ओबीसी की बात करें तो 628 और 14,501 इस रैंक पर लास्ट एडमिशन हुआ था। एससी की बात करें तो 521 एंड जो कट ऑफ रैंक थी वो थी 88,569 और एसटी कैटेगरी की बात करें तो 505 है ना, 505 इस पर्टिकुलर मार्क्स पर 1,03,694 इस रैंक पर लास्ट एडमिशन हुआ था। याद रखिए राजस्थान की बात कर रहा हूं, ऑल इंडिया कोटा की। लेकिन इस बार क्या हो सकती है 2024 के लिए, तो यहां पर देखिए एक्सपेक्टेड ये है कि जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ है इस बार और भी ज्यादा जा सकती है, नियरली 664 अगर आपके मार्क्स है तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। और 16,000 आपकी ऑल इंडिया रैंक हो सकती है, इस पर एडमिशन हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस में अगर 663 आपके मार्क्स हैं तो जनरली 16,500 इस रैंक पर आपको मिल सकता है। ओबीसी की अगर हम बात करें 665 इस पर मिल सकता है, ठीक है, क्योंकि सीट जो है वो कम है थोड़ा सा। एससी की बात करें हम 587 और 92,000 अगर आपकी रैंक है तो मिल सकता है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो 572, ठीक है, इस रैंक पर आपको पर्टिकुलर कॉलेज मिल सकता है। I know कि ये रैंक इस बार बहुत ज़्यादा है, मार्क्स भी बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि आपको पता है कट ऑफ बहुत ज़्यादा गई है, नंबर ऑफ स्टूडेंट जो हैं वो कुछ ज़्यादा ही पार्टिसिपेट कर रहे हैं। क्लियर है? और किसी अदर टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए, मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो बनाकर आपको प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।